आज इस वीडियो में हम बात करेंगे विक्टोरिया क्वीन और विक्टोरिया एम्परिस के पाँच बहुत ही कीमती सिक्कों के बारे में ये सिक्के copper coin भी हो सकते हैं, ये सिक्के silver coin भी हो सकते हैं और सबसे जरूरी कि ये सिक्के किसी के भी पास हो सकते हैं तो कौन से हैं ये सिक्के, क्या है इन्हें पहचानने का सही तरीका और क्या है इनकी current market value सब पता चलेगा Indian coin tales पर तो आईए सबसे पहले देखते हैं Victoria Empress का सबसे कीमती one quarter आना यानि कि Victoria Empress का सबसे कीमती copper coin वैसे तो रानी Victoria के कई one quarter आना rare हैं कीमती हैं लेकिन उनमें भी जो सबसे कीमती है वो है 1898 का one quarter आना जी हाँ इस year को याद रखिएगा 1898 का one quarter आना जो बनाया गया था सिर्फ कलकत्ता mint से और इसकी availability बहुत कम होने की वजह से ये rare coin की category में आता है साथी इस coin की सही पहचान के लिए इसके metal, weight और size की detail आप screen पर देख सकते हैं और अब बात करते हैं इस coin की कीमत की अगर 1898 का ये one quarter आना आपके पास unc condition में है तो इस एक coin के आपको मिल सकते हैं 15-20,000 रुपे तक लिकिन अगर ये coin आपके पास unc नहीं सिर्फ extra fine condition में है तो इस एक coin की कीमत होगी 5-7,000 रुपे के बीच और अगर ये coin आपके पास fine to very fine condition में है तो इसकी कीमत होगी 1,000 रुपे से 3,000 रुपे के बीच तो ये था रानी Victoria का सबसे पहला कीमती सिक्का और अब देखते हैं Victoria का अगला कीमती सिक्का जो है Victoria Queen हाफ आना year 1875 और इस coin को भी पहचानना इसलिए आसान है क्योंकि ये coin भी सिर्फ कलकत्ता mint से ही बनाए गए थे इसलिए इनकी पहचान को लेकर किसी दूसरे mint के साथ confuse होने का कोई chance ही नहीं बनता सिर्फ Victoria Queen के हाफ आना copper coin का year चेक कीजिए और अगर वो year 1875 है तो ये एक rare और कीमती coin है लेकिन नकली coins या copy coins से बचने के लिए ज़रूरी होगा कि आप इस coin का metal weight और size भी चेक कर लें जैसा की screen पर दिखाया जा रहा है आईए अब देखते हैं इस coin की कीमत अगर ये coin आपके पास UNC condition में है तो इस condition में ये extremely rare coin है और इसकी कीमत 30,000 रुपे से शुरू होकर 40,000 रुपे तक या फिर 50,000 रुपे तक या फिर 60,000 रुपे तक कहीं भी जा सकती है क्योंकि UNC condition में इस coin का मिलना एक rare possibility है लेकिन अगर ये coin आपके पास extra fine condition में है तो कीमत 20,000 रुपे से 30,000 रुपे तक जा सकती है वहीं fine to very fine condition के लिए ये कीमत होगी 5000 रुपे से 10,000 रुपे के पीच और क्योंकि ये एक rare coin है इसलिए इसे खरीदने या बेचने से पहले इस coin के design की बारिकिया original coin से match कर लेना आपके लिए फायदे मंद होगा आईए अब देखते हैं रानी Victoria का अगला कीमती सिका जो है Victoria Queen, 2 आना silver coin और साल है 1876 अगर आपके पास Victoria Queen का 2 आना silver coin है और उस पर year लिखा है 1876 तो ये एक rare coin है जो Bombay और कलकता दो अलग-अलग mint से बनाया गया था और इसके दोनों ही mint rare coin की category में आते हैं फर्क बस इतना है कि इसका कलकता mint coin जहां एक कीमती coin है वहीं इसका Bombay mint एक बहुत जादा कीमती coin है तो आईए पहले देख लेते हैं इस कीमती और बहुत जादा कीमती 2 आना silver coin के mints को पहचानने का सही तरीका Bombay mint 1876 2 आना coin dot and without dot दो अलग-अलग varieties में आता है जिसका मतलब है 1876 के 2 आना coin में से किसी coin में आपको यहां bottom floor की tip के उपर raised dot दिखाई देगा तो किसी coin में ये dot नहीं दिखाई देगा और ऐसा होने पर इनके mint की पहचान इसके size यानि diameter को नाप कर की जाती है जो होना चाहिए 15.60 mm या उससे जादा तभी होगा ये Bombay mint का coin और अगर ये dot या without dot Bombay mint coin आपके पास है तो इसकी कीमत UNC कंडिशन में शुरू होगी 30,000 रुपए से और जा सकती है 40,000, 50,000, 60,000 या इससे भी कई जादा गुना कीमत तक वहीं अगर ये coin आपके पास extra fine condition में है तो इसकी कीमत होगी 20-30,000 रुपए के बीच extra fine condition में और अब बात करें fine to very fine condition के coin की तो वो कीमत होगी 10-20,000 रुपए तक तो ये थी 2 आना 1876 के Bombay mint coin की पहचान और price अब देखते हैं इसी coin के कलकत्ता mint coin की पहचान और price वैसे तो आम तोर पर कलकत्ता mint की coin में यहां bottom floor के बीच में आपको letter C देखने को मिल जाएगा लेकिन इन 1876 के coin में ये letter C देखने को नहीं मिलता इसलिए इनकी पहचान करने के लिए भी इनका size यानी diameter चेक करना जरूरी है अगर इनका diameter 15.50 mm या उससे कम है तो ये है कलकत्ता mint का coin जिसके UNC condition में आपको मिल सकते हैं 25,000 रुपए तक और condition extra fine होने पर ये कीमत होगी 10,000 रुपए तक लेकिन अगर coin की condition fine to very fine के बीच है तो इस एक coin के आपको मिल सकते हैं 4,000 से 8,000 रुपए के बीच तो ये थे रानी Victoria के दो कीमती टू आना coins अब देखते हैं Victoria Empress का अगला कीमती सिक्का और वो है half रुपी silver coin 1878 जो बनाया गया था सिर्फ कलकत्ता mint से इसलिए mint के बीच confuse होने की कोई जरूरत ही नहीं अगर आपके पास Victoria Empress का half रुपीज silver coin है तो उस पर सिर्फ year देखे और अगर year है 1878 तो ये एक rare और कीमती कोईन है लेकिन इसकी सही पहचान के लिए इसके design के साथ साथ इसका metal weight और size देखना भी उतना ही जरूरी है जिसे आप अभी अपने screen पर देख रहे हैं और अगर ये कोईन आपके पास UNC condition में है तो इस एक कोईन के आपको मिल सकते हैं 40-60,000 रुपे के बीच UNC condition में और अगर ये कोईन आपके पास UNC नहीं सिर्फ extra fine condition में है तो इसके आपको मिल सकते हैं 20-30,000 रुपे के बीच extra fine condition में और अगर ये कॉइन आपके पास fine to very fine condition में है तो इस एक कॉइन की कीमत होगी 8000 रुपए से 15000 रुपए के बीच fine to very fine condition में तो ये था रानी विक्टोरिया का एक और कीमती सिक्का अब देखते हैं वो अगला rare coin जो बहुत से लोगों को मिल चुका है और आपको भी मिल सकता है और वो coin है Victoria Empress का 1 रुपीज silver coin जिस पर year दिखाई देना चाहिए 1897 ये coin भी Bombay और कलकत्ता दो अलग-अलग mint से बनाया गया था लेकिन इससे इसकी कीमत पर कोई फर्क नहीं पड़ता इसलिए अगर आपके पास Victoria Empress का 1 रुपीज silver coin है और उस पर year लिखा है 1897 तो UNC condition में इस एक coin के आपको मिल सकते हैं 30 से 40,000 रुपए के बीच लेकिन अगर ये coin आपके पास UNC नहीं एक्स्ट्रा fine condition में है तो इस coin की कीमत होगी 15 से 20,000 रुपए के बीच और अगर ये coin आपके पास fine to very fine condition में है तो इस एक coin के आपको मिल सकते हैं 8,000 रुपए से 15,000 रुपए तक तो अभी अपने रानी विक्टोरिया के सिक्के निकालिए और इस video को दुबारा देखिए क्योंकि ये 5 सिक्के कहीं भी कभी भी किसी के पास भी हो सकते हैं तो ये थी विक्टोरिया के कुछ बहुत कीमती coins की variety लेकिन अगर आप विक्टोरिया के 1 रुपी coin पर detailed video देखना चाहते हैं तो हमारे इस video को जरूर देखिए और इसी तरह अगर आप विक्टोरिया के 1 quarter आना पर detailed video देखना चाहते हैं तो हमारे इस video को जरूर देखिए लेकिन उससे पहले हमें comment box में जरूर बताईए कि ये video आपको कैसा लगा और उससे पहले subscribe का बटन दबाईए bell icon को press कीजिए ताकि हम सुनाते रहें और आप सुनते रहें Indian coin tales